नमस्कार, जय हिंद। आज करेंगे एक सीपीओ 2019 में आया क्वेश्चन। इस क्वेश्चन को आपने बहुत सारे टीचर, बहुत सारे एजुकेटर ने आपको इसका सॉल्यूशन दिया होगा, लेकिन मैं आज जो बताने जा रहा हूँ सॉल्यूशन के साथ साथ हम कुछ ऐसी प्रॉपर्टीज पढ़ेंगे जो हम पढ़ते तो हैं लेकिन जब क्वेश्चन आता है हमने सामने हम लगा नहीं पाते। जैसे कौन सी प्रॉपर्टी हमने ऐसी पढ़ रखी है जो हमको पता तो है लेकिन हम लगा नहीं पाते। देखिए, एक प्रॉपर्टी हमने पढ़ी टेंथ क्लास, नाइन्थ, टेंथ में हमको सिखा दी जाती है लेकिन हम वहां लगा नहीं पाते। क्या सिखा दी जाती है कि भाई अर्धवर्त, अर्धवर्त मतलब सेमी सर्किल में जो एंगल बनता है वो 90 डिग्री का होता है, ठीक है। ये देखो, ये प्रॉपर्टी हम पढ़ते हैं, मतलब ये है सेमी सर्किल अर्धवर्त, इसमें जो एंगल बनता है वो 90 डिग्री का होता है भाई, ये सबको पता है, ये पढ़ते हैं हम, लेकिन जब बात अप्लाई करने की आती है तो हम लगा नहीं पाते। हम सिर्फ इतना पढ़ते हैं कि भी अर्धवर्त में बना कोण क्या होता है, 90 डिग्री होता है, ठीक है। लेकिन हम ये नहीं जानते कि जहां जहां हमको 90 डिग्री एंगल दिखता है वहां हम क्या बना सकते हैं, एक सेमी सर्कल भी बना सकते हैं। वही चीज मैं इसमें यूज करूंगा। उससे पहले क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। क्वेश्चन क्या बोलता है कि in triangle ABC angle C is equal to 90, C पे 90, M and N are the mid points of sides AB. M and N, AB और बीसी के क्या है, एबी और एसी के मिड पॉइंट्स हैं respectively. CM and BN intersect each other at D, CM और बीएन इंटरसेक्ट एट डी, ये डी पॉइंट है भाई, डी, ठीक है भाई, intersect at D and angle BDC is equal to 90, ये 90 है भाई, ठीक है। If BC is equal to 8, BC 8, ये 8 है भाई, ठीक है, बीसी क्या 8 है। If BC is equal to 8 centimetre then the length of BN, हमको ये लेंथ पूछी है भाई इसने, बीएन, बीएन की लेंथ हमको निकालनी, ठीक है भाई। इस क्वेश्चन को करेंगे इस कॉन्सेप्ट से, और एक चीज हम और पढ़ते हैं वो भी इसमें लगाएंगे। कौन सी क्या पढ़ते हैं, फिलहाल मैं क्वेश्चन को मिटा रहा हूं, क्वेश्चन देख लीजिए आप, ये क्वेश्चन है। सबसे पहले आप ये देखिए बी एन और सी एम, ये मिड पॉइंट है भाई, ये मिड पॉइंट है। आप बताओ कोई ट्राइंगल में हम किसी वर्टेक्स से अगर एक लाइन खींच दें और वो मिड पॉइंट, मिड पॉइंट पर काटे, इसका मतलब ये दोनों क्या होंगी, बराबर होंगी, और वो उसकी, उस ट्राइंगल की क्या होती है, मीडियंस होती है। क्या होती है, मीडियंस, मीडियन, मीडियन हिंदी वाले सुनेंगे माध्यिका, ठीक है। तो ये एन ए सी का मिड पॉइंट है, एम ए बी का मिड पॉइंट है, तो ये क्या होगा, बी एन और सी एम क्या हो जाएंगी, मीडियन हो जाएंगी। बस इतना समझिए। और बी सी 8 है, हम हमको बी एन निकालना है। मैं क्वेश्चन को मिटा रहा हूं, उसके बाद करते हैं। देखो बहुत ही खूबसूरत तरीके से करेंगे इसको।
ये एन है भाई। देखिए मैं इसमें ये प्रॉपर्टी यूज करूंगा। एक प्रॉपर्टी और है जो हमको पढ़ाई जाती है, फिर भी हम इस क्वेश्चन में यूज नहीं कर पाते। जैसे ये भाई सर्किल है, सर्किल से कोई भी एक्सटर्नल पॉइंट यानी बाह्य बिंदु से अगर आप एक टेंजेंट खींचते हो और ये लाइन ऐसे जाती है सर्कल के बीच में से पास, तो ये होती है इसकी टेंजेंट और ये इसको बोलते हैं सीकेंट, सीकेंट बोलते हैं इसको, ठीक है। इसमें और इसमें रिलेशन क्या होता है, जैसे ये है भाई ए बी, ये है सी और डी। तो इस चीज को देख के हम सर्कल में टेंजेंट और सीकेंट के लिए हम क्या लिख सकते हैं, सबने पढ़ा होगा कि ए बी स्क्वायर बराबर ए सी इंटू ए डी। एक ये चीज मैं इसमें यूज करूंगा। अगर आपको ये दोनों चीजें पता है तो क्वेश्चन मात्र पांच दस सेकंड का ही है, ठीक है। अब देखते हैं, अब आप मेरे को एक बात बताओ, मेरे को निकालना है बी एन, ठीक है। मैं क्या करता हूं, देखो भाई ये 90 डिग्री है तो ये भी क्या होगा, 90 डिग्री होगा, होगा। अभी मैंने आपको बताया कि अर्धवृत्त में बना कोण क्या होता है, 90 डिग्री। और मैं ये भी बताऊं कि 90 डिग्री जहां दिखे हम क्या कर सकते हैं, सेमी सर्कल खींच सकते हैं। तो देखिए मेरे को यहाँ 90 डिग्री दिख रहा है, तो मैं क्या यहाँ एक सेमी सर्कल नहीं बना सकता, कैसे? ये मैंने सेमी सर्किल बनाया और उस सर्किल को क्या कर दिया, कंप्लीट कर दिया। अब मेरे को इन चीजों की कोई जरूरत नहीं है। एक चीज और, जो ट्रायंगल की मीडियन होती है वो जो सेंट्रोइड होता है जहां ये कट करती है, वो सेंट्रोइड उस मीडियन को टू रेशियो वन में बांटता है। तो अगर ये मैं ये बोलूं कि ये अगर टू एक्स है तो ये क्या होगी, एक्स होगी, ठीक है। अब मेरा क्वेश्चन सिर्फ इतना सा रह गया, देखो अब मेरे को इसकी कोई जरूरत नहीं है, मेरे को इसकी कोई जरूरत नहीं, नहीं मेरे को इसकी जरूरत है, ठीक है भाई। अब हम आगे किस पे, ये 90 डिग्री है भाई, ये 90 डिग्री है तो ये क्या होगा, टेंजेंट होगी, इसकी क्या होगी, टेंजेंट होगी। अरे भाई होता है, देखो जैसे सर्किल है, सर्किल पे सेंटर है और ये आपकी टेंजेंट है, अगर आप इसके ऊपर ये लंब डालते हो, परपेंडिकुलर डालते हो तो 90 डिग्री होता है और ये टेंजेंट हो जाती है, ठीक है। तो ऐसा इधर देखो केस बन रहा है, ये कौन सा पॉइंट था भाई, ए बी सी और ये बी, ठीक है भाई। आप बोलोगे गुरुजी बिल्कुल ठीक है। अब मेरे को निकालना क्या है, बी एन निकालना है। अब आप देखो, अब आपका क्वेश्चन ये था तो राइट ट्रायंगल का, लेकिन कन्वर्ट किस में हो चुका, सर्किल और टेंजेंट सीकेंट में आ गया। इसके अंदर क्या करोगे आप, ये क्या है, टेंजेंट है, तो टेंजेंट क्या होता है, टेंजेंट को क्या लिख सकते हो आप कि भाई B C square is equal to B D और डी एन, बी डी और B N, sorry B N, ये आपका क्वेश्चन इसमें कन्वर्ट हो चुका है टेंजेंट सीकेंट से। ठीक है, उम्मीद करता हूँ समझ में आया होगा। बी सी कितना है भाई, एट, एट का स्क्वायर फोर्टीन, बी डी कितना, B D, B D, B D है टू एक्स और पूरा कितना है भाई थ्री एक्स, टू एक्स और थ्री एक्स। ये आएगा आपका sixty four is equal to six x square, six x square. यहाँ देखेंगे आप चौंसठ बटे छः एक्स स्क्वायर और एक्स की बात करूं तो एट अपॉन रूट सिक्स, ये एक्स की वैल्यू है। हमसे क्वेश्चन में पूछा था बी एन, बी एन कितना है टू एक्स और एक्स थ्री एक्स, तो हम दोनों तरफ थ्री से मल्टीप्लाई कर देते हैं इसको, ये आ जाता है भाई मल्टीप्लाई, यानी आपका बी एन आ गया कितना एट इंटू थ्री बटे रूट सिक्स। फर्दर इसको आप सोल्व करोगे तो रूट सिक्स से ऊपर मल्टीप्लाई कर दो, रूट सिक्स से नीचे, ठीक है भाई, नीचे आएगा रूट सिक्स और रूट सिक्स कितना आ जाएगा सिक्स, ऊपर क्या है eight into three twenty four, तो सिक्स इसको काट देगा, नष्ट कर देगा इसको कितनी बार फोर, और बी एन हमारा क्या आएगा फोर रूट सिक्स। ठीक है भाई, ऐसा क्वेश्चन आपकी कभी भी जिंदगी में आए तो आपको ऐसे ही करना है। ठीक है, हमको टेंजेंट, टेंजेंट सीकेंट पता है और ये पता है, इन दोनों को मैंने यूज किया और हम इस क्वेश्चन को हमने टेंजेंट के लिए सर्किल के क्वेश्चन में इसको ट्रांसफॉर्म कर लिया। ठीक है भाई, तो ये क्वेश्चन था ये। इसके बाद मैं आपको राइट ट्रायंगल की तीन प्रॉपर्टी और बताता हूं जो हमेशा याद रहती नहीं, एग्जाम आने पर हम भूल जाते हैं। तो मैं आज आपको एक ऐसा तरीका बताऊंगा, इसी को यूज करेंगे, देखो इसी को, सॉरी इसको यूज करके राइट ट्रायंगल के अंदर जो तीन प्रॉपर्टी हमको कभी याद नहीं रहती वो भी हम याद कर सकते हैं। देखो आपने बहुत बार सुना होगा, देखो आज के बाद आपको कोई चीज रटने की जरूरत नहीं है, और मैं दावा कर रहा हूं, मैं बिल्कुल क्लेम कर रहा हूं, ये चीजें आप मैं जो बता रहा हूं जिंदगी में कभी नहीं भूलोगे। कैसे देखो, जैसे भाई ए बी और सी, ये 90 डिग्री होता है और कोई एक इस पे सामने परपेंडिकुलर, ये कोई डी है। ठीक है, तो प्रॉपर्टीज तो बहुत है इसकी, 8 9 10 है, लेकिन मैं आपको जो वो तीन बता रहा हूँ जो याद ही नहीं रहती। कैसे देखो, मैंने आपको बताया था कि जहां भी आपको 90 डिग्री दिखे उसको अर्धवर्त में बंद कर लो, यानी सेमी सर्किल में उसको बंद कर लो। भाई जैसे मेरे को यहाँ दिख रहा है तो मैं इसको सेमी सर्किल में बंद कर दूं, अब जैसे ही सेमी सर्किल में बंद करोगे इसको, फिर मैं इसका सर्किल बना देता हूँ पूरा। अब ये क्या होगी भाई, टेंजेंट होगी, और ये क्या होगी इसकी, सीकेंट होगी। तो क्या बोलते हैं इसको आप, ऐसी B C square is equal to C D और ए सी।
बस अब ये तो पढ़ते हो, ऐसे तो याद रखते हो कि भाई बी सी स्क्वायर होता है तो ये और पूरा ये, तो ये देखो यहीं से तो आता है। कहां से आता है ये? टेंजेंट सीकेंट से तो आता है। और भी तरीके हैं इसको लाने के, लेकिन जबरदस्त तरीका याद करने का यही है। दूसरी बार मेरे को यहाँ 90 दिख रहा है, इस ट्राइंगल को अर्धवर्त में बंद कर देते हैं, और जैसे मैं इस ट्राइंगल को अर्धवर्त में बंद करूंगा तो देखो ये ऐसे घूम के यहाँ आएगा। अब की बार ये क्या बन जाएगी, आपकी टेंजेंट बन जाएगी, और ये क्या बन जाएगी, सीकेंट। तो अगली बार, अब की बार आप क्या लिख सकते हो, A B square is equal to A D और पूरा ए सी। ये प्रॉपर्टी होती है एक, ये दो, ठीक है। और तीसरी प्रॉपर्टी इन दोनों का यूज करके लाई जाती है, वो क्या है, अगर मैं equation one upon equation two लिखूं, यानी इसको इससे भाग करूं तो क्या आएगा, B C square is equal to A B square, A C से ए सी कट जाएगा, C D upon A D, या फिर इसको उल्टा करके भी लिख सकते हो आप, ए बी स्क्वायर बटे बी सी स्क्वायर और ए डी बटे सी डी। ये तीसरी प्रॉपर्टी है। तीसरी प्रॉपर्टी, तीसरी प्रॉपर्टी क्या बोलती है, देखिए ए बी स्क्वायर यानी मेरे को अगर ए डी और डी सी का रेशो चाहिए, ए डी और डी सी, ए डी और या सी डी का रेशो चाहिए, तो जो रेशो होता है इसका स्क्वायर अपॉन में इसका स्क्वायर होता है, ठीक है। उम्मीद करता हूँ समझ में आया होगा। तो मेरा कहने का मतलब यही है कि हम प्रॉपर्टी पढ़ तो लेते हैं, हम उसको यूज नहीं कर पाते। जो मैंने आज आपको यूज करके दिखाया होगा, शायद ही इस तरीके से किसी ने बताया होगा आपको आज तक। मैं बता रहा हूँ, देखो करना कुछ नहीं है, हम जानते हैं कि भी अर्धवृत्त में जो कोण होता है वो क्या होता है, 90 डिग्री होता है, और जहां 90 डिग्री दिखता है हमको वहां हम क्या बना सकते हैं, एक सेमी सर्किल बना सकते हैं। तो मेरे को दो 90 डिग्री यहाँ दिख रहे थे, इसमें मैंने बनाया नहीं तीसरे में। सबसे पहले मैंने इसको बंद किया तो ये टेंजेंट बन गई, बी सी स्क्वायर बराबर ये क्या बन गई, क्या बन गई इसकी सीकेंट, सी डी और ए सी। फिर मैंने इसको बंद किया दूसरे वाले को, तो इस केस में फिर मेरी ये बन गई टेंजेंट, जो कि A B square A D A C, जो हमने पढ़ रखा है ना भाई, ऐसे करके ये टेंजेंट है, मान लो ये टेंजेंट, जैसे ये है पी क्यू और ये आर और ये एस, तो इसमें हम लिखते हैं P Q square is equal to P R, P R into P S. उम्मीद करता हूँ समझ में आया होगा। चलिए फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।